आइए आज हम जानते हैं एक बेहतर दिनचर्या कैसी होनी चाहिए ताकि हमारा स्वास्थ्य और जीवन भी बेहतर बने। बेहतर दिनचर्या एक सफल व्यक्ति की मुख्य निशानी होती है। अगर नियमित दिनचर्या सही होगी तो हमारा शरीर सही रहेगा और अगर शरीर स्वस्थ होगा तो उसका असर हमारे जीवन, व्यवहार, सोच और प्रगति पर पड़ेगा, जिससे हमारी सफलता का रास्ता साफ़ होगा। लेकिन इसके विपरीत अगर हमारी नियमित दिनचर्या ऐसी होगी जिसमें हम रात को देर तक जागेंगे, सुबह देर से उठेंगे तो इसके समानांतर सभी कार्य भी देर से होंगे। शरीर में आलस रहेगा, दिमाग फ्रेश नहीं रहेगा और हमारा किसी काम में पूरी तरह मन भी नहीं लगेगा। और ऐसी दिनचर्या से सफलता के सभी दरवाजे बंद होते हुए दिखाई देंगे। दिनचर्या कैसी होनी चाहिए? सुबह जल्दी उठें। बेहतर स्वास्थ्य के लिए व्यक्ति को सुबह ब्रह्म मुहूर्त में यानी कि चार से साढ़े पाँच के बीच उठ जाना चाहिए। इसके अलावा रात में सोने से पहले तांबे के बर्तन में पानी भर कर रखें और सुबह उठकर उस पानी को पिएँ। इससे शरीर को ऊर्जा मिलेगी। व्यायाम और योग करें। व्यायाम हमारी नियमित दिनचर्या का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसलिए नियमित रूप से उठकर सुबह व्यायाम और योग अवश्य करें। स्नान। स्नान करने से शरीर की बाहरी गंदगी तो दूर होती ही है, साथ ही शरीर में ताजगी भी आती है। भगवान में ध्यान। सुबह नहाने के बाद कुछ समय पूजा पाठ के लिए ज़रूर निकालें, इससे मन शांत रहेगा और सकारात्मक ऊर्जा भी मिलेगी। सुबह का नाश्ता। सुबह का नाश्ता ज़रूर करें और उसमें पौष्टिक तत्वों को शामिल करें। सुबह के नाश्ते में ताज़े फल या जूस ज़रूर लें। इसके अलावा सुबह के नाश्ते में दूध, दलिया, फल, अंकुरित अनाज शामिल करें और ज़्यादा फैट, कैलोरी और मसालेदार आहार का सेवन ना करें। इससे मोटापे की समस्या हो सकती है। दोपहर का भोजन। दोपहर का भोजन करीब एक बजे करें और ज़्यादा भोजन ना खाएँ, वरना दिन भर आलस बना रहेगा। दोपहर के भोजन के बाद चाहें तो 20 से 30 मिनट के लिए थोड़ा आराम कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा समय तक नहीं। रात का भोजन। रात का भोजन भरपेट ना करें, क्योंकि रात में शारीरिक श्रम ना होने से पेट में आसानी से खाना नहीं पच पाता और मोटापे जैसी समस्या हो जाती है। रात को खाना खाने के तुरंत बाद बिस्तर पर ना जाएँ, बल्कि पहले थोड़ा टहलें ताकि खाना आसानी से पच सके, इससे नींद भी अच्छी आएगी। रात को समय पर सोएँ। बेहतर स्वास्थ्य के लिए भरपूर नींद बेहद आवश्यक है। इसके लिए रात को जल्दी सोएँ। बच्चों को रात में आठ से दस घंटे की नींद लेनी चाहिए। वयस्कों को रात में करीब सात घंटे सोना चाहिए, जबकि वृद्ध व्यक्ति के लिए करीब पाँच से छः घंटे की नींद पर्याप्त होती है। भरपूर पानी पिएँ। स्वस्थ शरीर के लिए पर्याप्त पानी बेहद ज़रूरी होता है। शरीर में पानी की कमी से कई तरह के रोग होने की संभावना बढ़ जाती है, इसलिए पूरे दिन में भरपूर पानी पिएँ। दिन में कम से कम आठ गिलास ताज़ा पानी ज़रूर पिएँ। सकारात्मक सोच रखें। सफल जीवन के लिए एक बेहतर दिनचर्या के साथ साथ सकारात्मक सोच भी बेहद ज़रूरी है। हमेशा अपनी सोच को सकारात्मक बनाए रखें।